एक्सराइज एक और दो में जो मुख्य काम कर रहे हैं, वो इस बात को समझने का काम कर रहे हैं कि सुख हमारा सभाव है या प्रभाव है, तो यह जो निरंतर सुख हम चाहते हैं, वो कैसे सुझिचित होगा, अपने में सुझिचित होगा, अपने सभाव में होगा या बाहर क प्रभाव से होगा यह मुख्य प्रश्न है जिस पर हम लोग बात कर रहे हैं साइज वन में देखें और तू में देखें तो मुख्य प्रभाव से साइज वन में हम लोग इस बात को समझने का कोशिस कर रहे हैं कि सुख हमारा स्वभाव है ये कोई बाहर से पाने की चीज नहीं है अपने में सुनिशित करने की चीज है अभी तक जो हम जारा तक समय माने रहते हैं वो ये माने रहते हैं कि सुख हमारा प्रभाव है और दो तरह से उपाया जा सकता है एक तो अनुकुल संबेदना के अधार पर हम सुख्य हो सकते हैं और दूसरा अनुकुल भाव पातर सुख्य हो सकते हैं ये दो हमारी भी मानिता है और इसके साथ हम कितना भी प्रयास करते हैं निजनतर सुख्य होने का हम होली बात हैं तो तुक जो है वो हम्माना सभाव है वो हम अपने में सुनिश्यत कर सकते हैं यह बात को हम लोग देखने का प्रयास कर रहें अभ्याते और इसको जब देखते हैं तो यह पता लगता है जो अभ्यात एक में हम दो प्लतना चिल्टा को देख सकते हैं, कल्पना चिल्टा में अपने भाव विचार को देख सकते हैं, अपने मिये जाज कर देख सकते हैं, कि ये भाव हमारे लिए सहज है या सहज है, सुखद है या दुखद है, इतना जब देख लेते हैं, तो हमको ये पता लग जाता है, कि हम हमारे में जो भाव चल रहा है, वो सहज होता है, तो हम सुखी होते हैं, और सहज होता है तो दुखी होता है, तो अपने भाव के आधार पर हम सुखी होते रहते हैं, दुखी होते रहते हैं, इस बात को स्टेप 1, 2 और 3 में हम लगों ने देखा हैं, स्टेप चार में ये बात भी देखा कि जो भाव हमारे में चल रहा है उसका निर्ने तो मैं खुजी कर रहा हूँ बाहर की कोई घटना या कोई व्यक्ति उस पर हमारा ध्याना कर्शन करा सकता है लेकिन मैं अपने में क्या भाव बनाऊंगा क्या विचार करूंगा इसका निर्ने तो मैं खुजी करता हूँ और यह भी हम लोग ने देख़ा कि यह नीलने करने का जो आधार हो। वो हमारे में जो स्रिक्रिती बनी हुई है जो माननेता बनी हुई है इसके आधार करें हुई है। तो हमारे जो संस्कार है, हमारे जो माननिता है, उसके आधार पर हम अपने भाविजार को तरह करते हैं, उसके आधार पर हम सुखी होते हैं. यह बात हम लोगने अभ्यात के jeśli पास तक देखा यह भी देखा कि जब हमारा संस्कार हमारी मानेता समझ पर आधारित होती है तो हम सही भाव के प्रक्ष्मेट प्रहर्स भाव के प्रक्ष्मेटर्र के प्रक्ष्मवी ले जेते हैं और सुखें होते हैं जब हमारी मानिता समझ पर अधारित नहीं है, तो हमारा भाव उचार निश्चित होगा, ऐसा हम नहीं कहता है। अगर सही है मानिता, तो सही भाव होगा, सहज भाव होगा, सुखर भाव होगा। सही हो सकता है, हम सुखी हो सकते हैं, इस चंभी अगले चंभी है चंभी, तो सही समझ के आधार पर नहीं भाव को सुचित करके हम अपने में निवन तर तुखी रहता हैं। उसी के करम में, step 6 और 7 में हम लोगों ने ये काम किया, कि इस बात को देखने का प्रयास किया कि कौन सा भाव हमारे लिए सहज है। संभन का या विरोध का, विवस्था का, विवस्था को, विवस्था का विवस्था का, नहीं हैं। और हर्चन हम अपने में संबन विरस्ता और सहस्तित का भाव सुनिशित कर सकते हैं, तो हम हर्चन अपने में तुखी रह सकते हैं, बाहर के स्थिति जाए पर इसे भी हो, अनुकूल हो या प्रतिकूल हो, तो ये बात हम लोगोंने देखा, उसमें स्थेफ साथ में यह भी दे कि अगर संबन विरस्ता और सहस्तित हमको समझ में आगा है, और ये दिख जाए कि हस्तित में ऐसा ही है, तो बहुत सहाज धन से हर्चन हम आले में संबन विरस्ता और सहस्तित का भाव बना रह सकता है, और हम अपने में संभीत में रह सकते हैं, तुखी रह सकते हैं, तो इस इस अर्च में देखें, तो हम संबंध वेवस्ता और सहस्तित को समझ कर, संबंध वेवस्ता और सहस्तित का भाव हर्चन अपने में बनाए रखते हुए, हम संगीत में रह सकते हैं, सुखी रह सकते हैं, और इस अर्च में ये कहा, कि सुख हमारा स्वभाव है, बाहर से आने प्रुभाव नहीं है, हमारा सुभाव जिसको हम अपने समझ के आधार पर तुनिशिद कर सकते हैं, अपने ग्यान के आधार पर तुनिशिद कर सकते हैं, उस सुभाव में रहते हैं, हम सुखी रह सकते हैं, उसकी निदनतरता हैं सकती हैं, यह मुठ्ध काम हम लोगों ने एक बार यह दिख जाए कि सुख हमारा सभाव है और उसको हम अपने में जाज कर देख कर निशिक कर लें तो मेरे सुखी होने का काम तो पूरा हो गया अब मेरी निर्भरता नहीं है बाहर सुखी होने के लिए लेकिन मैंने बाहर के साथ अपने संबंद को व्यवस्था को देखा है स्विकारा है इसलिए बैभाव के रूप में हम बाहर संबंद कुर्वत व्यवस्था को दो जीए तो वो हमारे जीने का वैभाव हो हमारी बाध्यता नहीं है मैं जो परसवर्ता में जी रहा हूं वो सुखी होने के लिए नहीं जी रहा हूं सुखी होकर जी रहा हूं अभी तक क्या है जब बहार से कुछ पाके सुखी होना है तो उसके उपर निर्भरता है कि बहार अनुकुलता होगी तो हम सुखी होगे एक बार हमको सही समझ के आधार पर, संबंद व्यवस्ता और सहस्तित्य को समझने के आधार पर, उसका भाव सुनिचित होने के आधार पर हम अपने में हर्चन सुखी हैं तो अब हमारी निर्भर्टा नहीं सुकी होने के लिए भास लेकिन हमारा वैभाव है हमको संबन दिखता है व्यवस्था दिखती है इसलिए वैभाव के लूप में हम सब्सक्रता संबन फुरवक व्यवस्था पुरवक देने का काम है उसको हम लोगने एक्स्प्रेशन बताय था कि अपने में सही समझ के साथ, सही भाव विचार के साथ हम परस्परता में सही वरवार करेंगे, सही कारेंगे, उससे उभे सुख मिलेगा, उभे समझी मिलेगी, और ठीक-ठीक व्रवास्ता में भागिदारी करेंगे, उससे मानों तो यह जो परस्परता में जी रहें वह हमारे अपने में समझ पुर्वक्त भाव पुर्वक्त सुखी होने का एक्सप्रेशन है ना कि उस पर हमारी निर्मस्टा है तो वह जो मानिवी आचरन के संदर में हम लोगों ने तो यह जो चित्र बना हुआ है इसमें उपर जो एक्टिविटी अब इस सेल करते हैं उसको देखें तो संबंध व्यवस्ता और सहस्ति तो हमको समझ में आ जाए वीवन में उसके आधार पर हमारी कल्पना सुन्टा चलने लगे, बीटू चलने लगे, हमारा भाव उचाज सही हो जाए इतना हो गया तो हम अपने में आराम में हैं, संदीत में हैं, सुखी हैं और यह हमारा सभाव है, यह बाहर का प्रभाव नहीं है तो हमने अपने सभाव को समझ लिया, हम अपने सभाव में इस्टित हो गए, इस आधार पर हम हर्चन अपने में क्रिप्त हैं, अपने में सुखी क्रिप्ति पुर्वा का बैभाव के रूप में बाहर व्यवार कर रहे हैं, कारी कर रहे हैं, व्यवस्ता में भागीदारी कर रहे हैं ऐसा जब हम करते हैं, तो हमारा जो व्यवार है, वो हमारे लिए भी सुख़द होता है, दुप्तों के लिए भी सुख़द होता है जो हम सेश्प्रकिति के साथ कारी करते हैं तो हमको भी सम्रिति बनाता है और दूसरे को भी सेश्प्रकिति को भी सम्रिति बनाता है इसी तरह से जब हम वेवस्था में भागी दारी करते हैं परिवार को लेगता है ग्राम और समाज और सब्द्यगाद तो हम अपने मालों लच के पूर्टी करते हैं ऐसा जीने को जब हम फैलाते हैं तो उससे अखन समाज और सार्भूम व्योस्था वर्टी है कि जो अखन समाज सार्भूम व्योस्था है वो हमारा त्रैम में व्योस्था होने का बैदो हुए कि इस अक्न समारावन द्रस्ता कोई सवाराद के पढ़ाने और यह झालत है। वह हमारे में जो स्वातंतृता है बिल्बल दिना है अपने में जो सही समझ सही भाव की तार्थ का पिना है। कि स्वतंतृता का अभिव्यक्ति तो अगर अपने लिए काम देखेंगे तो मुख्य काम जो है वो स्वतंतृता को सुनिश्चित करना है सही समझ, सही भाव विचार को सुनुचित करना है ऐसा करके हम स्वतंत्रता रूप से जीते हैं खुद सुखी रहते हैं बैभाव के रूप में बाहर व्यक्त होते हैं संबंद और व्यस्था पुलवग तो दूसरों के लिए हम सुख सम्झिद्जे का सुष बंते हैं व्यस्था का सुष बंते हैं उसको स्वराजी कहा है तो स्वतंत्रता पुलवग जेने का अभिव्यक्ति है स्वराजी तो इतनी बात को हम लोगों ने देखा था यह जो अभिव्यक्त होना है परसपरतामी उसको अभ्यास दो में समझने का पुपोचिस किया कि सरीर के माध्यम से जो अभिव्यक्त होना है दूसरे मनुश्य के साथ जो अभिव्यक्त होना है तेस प्रकिति के साथ जो अभिव्यक्त होना है उसको समझने का काम अभ्यास दो में कर ला है तो अभ्यास दो के सारे स्टेप्स को देखेंगे तो वो इस बात पर सर्चा है इस बात को देखने का प्रयास है कि हमारे में अगर स्थिति हार्मनी की है सुख्की है उसको समझने के लिए अभ्यास दो को काम में जाए है तो साल इतने देखेंगे तो इतना है अभ्यास एक में अपने को और अपनी स्थिती को समझने का प्रयास है और अपनी स्थिती में परिमार्जन करने का प्रयास है अभ्यास दो में हमारी जो परिश्पर्ता में वेक्ष ह उसको समझने का प्रयास है और उसको सही करने का प्रयास है। तो इतना काम हम लोग ने किया। प्रयास देखने का प्रयास कर रहे थे। किस सुख हमारा सुभाव है या प्रभाव। खास करके अभ्यास एक में तो यही प्रयास किया हम लोगों ने। कि हमको यह दिख जाए कि हमारा सुख हमारे भाव विचार पर निर्भर करता है और हमारा भाव हमारे जो अभी तक की मानिता है जो संस्कार है उसे तै होता है यह भी हम लोगों ने देखा कि हम अपने स्विकारिता के अधार पर नेच्छल एक्सिप्टेंस के अधार पर यह जाजपरक कर सकते हैं कि कौन सा भाव हमारे लिए सहज है कौन सा भाव का सुख़द है कौन सा दुख़द है इस पुर्वर्ट देखने का अपने भाव को और उसका मुल्यांकन करने का जो काम है उसको अगर हम ठीक से करें तो दीरे-दीरे हमारे भाव में बदला होने लगता है जो सहज और सुख़द भाव है उसकी कंटिनुटी होने लगती है जो असाज है जो दुख़द है वो धिर जो हमारा स्वभाव है उसको अगर हम ठिक ठिक पहचान लें और उस वभाव में हम स्थित हो जाएं तो हम अपने में पंगीत में रह सकते हैं सुखी रह सकते हैं ऐसा हम लोगों ने अभ्यास एक में देखा कि इतने भी सीमा तक हम उस काम को कर पाए हूं लेकिन उसकी पॉसिबिलिटी तो हमको दिख गई है कि ऐसा होता है ऐसा हो सकता है जो कि अपने आप में एक महत्यपुन उपलब्दी है तो प्रश्ण अब यही है कि हमको अपने पर काम करना है अपने स्वभाव को पहचानना है अपनी स्वभाव में इस्चित होना है जितना जितना यह हम करते जाते हैं उतना उतना हम अपने में हार्मिनी में रहते हैं सुखी रहते हैं तो यह बात की सुख हमारा स्वभाव है इसको देखने का काम हम लोगों ने अब्ध्यास एक में सुरू किया है और उसका एक ग्ल करते रहें चाहै वो अनुकुल संबेदृ नाउं को पाकर सुख्य होना या अनुकुल भाव पाकर सुख्यू होना उन दोनों से जो सुख मिलता है वो बहुत सामौईक है उसकी निरन्तरता नहीं है और ध्यान से देखें तो वो आवेशी है सुख नहीं ऐसी इस्थिति नहीं है जिस हमारे में आराम देता हो हमको और हम अपने में उसको बनाए रखना चाहते हूं तो वो चनिक सुख भी सुख है एक त्रिप्ति की स्थिति है या एक आवेस है यह प्रश्न बहुत बार बात किया गया है आप लोगों इसको अपने पर देखा ही होगा तो यह जो बात से कुछ पाकर सुखी होने का जो दो मौड़्ल है हमारा उससे फकी निरंधरता नहीं हो सकती यह तो पक्का है ना तो ध्यान चला गया है और ये बात पर विद्धान चला गया, कमसे कम उसका glimpse मिल गया हमको, कि अपने में सभाव में स्थित होते हैं, अपने सहज शुखित भाव में स्थित होते हैं, तो उस द्रिष्टई से सुख हमारा सभाव है, और हम अपने सभाव को पहचान लें, कि संबंद व्यासता और कि अपने भाव को स्वभाव के अर्थ में में व्योस्चित कर सकते हैं और उस स्वभाव में रहते हुए हम सुखी रह सकते हैं इसकी पॉसिबिलिटी तो हमको दिग गई है उसके डिटेल्स को हम हम लोग देरे देरे उस पर काम करी रहे हैं इसमें लोग की अभ्यास एक में इसकाम को कर रहे हैं और ये भी का था कि यहाथ हुम्ने में सहज भाव सुख़ज भाव के साथ हैं अपने स्व Murray हैं तो उसके अभियक्ति के में जो वियक्त होते हैं, उसके तहाइट हम हरा वैवार सही रहता है, कारे रहता है, वियास्ता में भागिदारी सही रहती एंग, हमारा वैवार उगज सुकारी होता है, हमारा कारे। हमारे और प्रकिती के लिए समर्दी करने वाला होता है और हमारी वेवस्ता में भागेदारी जो है हमारे लक्ष को पूरा करने वाली होती है और उसका विश्थार अखंड समाय सार्भूं वेवस्ता के रूप में दिखाई पड़ता है यह सारी बातों को हम लोग ने देखा, या कम से कम उसको देखने का प्रयास कर रहे हैं, उसके संदर में यह कहा कि यह जो हमारा जीना है परशपरता में, वो हमारे अपनी स्थिति का वैभाव है, तो जब हम अपने में संगीत में रहते हैं, सुखी रहते हैं, सुतंत्र रहते तो हमारा जो परस्परता में जीना है हमारे बैभाव के रूप में वही स्वराजी के रूप में पहचान में आता है हम अपने सभाव में है या प्रभाव में है उसको इस आधार पर हम मुल्यांकन कर सकते हैं कि अभी हमारे जीने का केंदर क्या है तो उसको हम लोगों ने एक तरह से व्यक्ट किया है रखा है उससे आपको इस बात का मुल्यांकन करने में सहयोग मिलेगा कि आपका जीने का जो लेवल है या जीने का केंदर है वो क्या है और उस आधार पर आप यह देख पाएंगे कि अभी भी आपका ध्यान बहार से सुख पाने पर है या अपने समभाव में इस्चित होकर सुख को सुनिश्चित करने में हैं तो उसके दिश्टी से ये बात हम लोगोंने यहाँ पर लिखी है कि हम अपने से पूछ सके हमारे जीने का केंद्र क्या है तो इस प्रशन को हम लोग पूछ रहे हैं तो ये छे पॉसिबिलिटी है हमारे जीने का केंद्र सुखिदा हो हमारे जीने का केंद्र सरीर हो हमारे जीने का केंद्र संबेदना हो हमारे जीने का केंद्र संबंध हो संबंध में भी यह दूसरे से भाव पाना हमारे जीने के केंदर में हो या स्वैम में भाव को सुनिशित करना हो उससे और उपर जाएंगे तो हमारे जीने का केंदर हमारा स्वैम में हो जाए और उसमें भी कल्पना सिल्टा हमारे केंदर में है यह हमारे जो मानिता है सित्रिती है संस्कार है जो कल्पना सित्ता के पीछे होती है जो कल्पना सित्ता को तै करती है वो हमारे जीने के केंद्र में है या और उपर जाएं तो जो सुद्य द्रश्टा है जो साक्षी है जहां से हम सहस्रिती को एक्सेस कर रहे हैं वो हमारे जीन के कंद्र में हैं और उपर जाएंगे तो साख्षी होते हुए द्रश्टा होते हुए हम संबंध व्योस्था और सहस्थित को देखने का जो काम कर रहे हैं तो अंत्रत्व गत्वा सहस्थित में जो को देखना है सहस्थित में अनुभव होना है सुन्ने को देखना है वो हमारे जीने के केंदर में है तो ultimately जो पाना सुनने को देख पाना वो हमारे जीने के केंदर में आ गया है तो ये अपने से पूछना है कि इन सब मैं से कहां कौन सा हमारा जीने का केंदर है अभी के समय उस्से हम को यह सरह हुग मिलेगा देखने में कि हम सुख को कैसा देख रहे हैं और कहां से सुख पाने की कोशिस कर रहे हैं यह जो छे, पाँच और चार की जगा पर हम जी रहे हैं और थ्री में विट्री, बी में अगर जी रहे हैं तो हम सुख बाहर से पाने की कोशिस कर रहे हैं अगर उपर 3 A में गए हम, 2 में गए, 2 में भी साक्षी की जगापर हैं, और 1 पर हमारा ध्यान चला गया है, सहस्तित में अनुभव पर, सहस्तित को देखने पर, सुष्टा की जगापर, और वो हमारे जीने का केंद्र हो गया है, तो फिर हम अपने में, अपने सुभाव को देखने का, अपने सुभाव में इस्थित होने का, उसके आधार पर सुखी होने का काम कर रहे हैं, तो हमको दिख रहा है कि सुख जो है मेरे अंदर हैं, और ये सुख के लिए मैं स्वैम दिनिदार हूँ, तो इंच्छे जगव पर देखने का काम करिए इतना साफ साफ देख पाना कि कैसे हमारी जर्नी जो है 6-5, 4, 3 3 में भी 3, B से 3, A और अभी 2 के 2, B में पूंटी है इसको ना साफ साफ देख पाएंगे तो फिर आगे का गती करने के लिए काम करेंगे इसमें ते कि 2, A पर तो काम सुरू हो जाता है क्योंकि हम लोग जो जास परक कर रहे हैं एक तो ध्यान देने का काम कर रहे है स्टेप 1 में एक्सराइज 1 के स्टेप 1 में जब ध्यान देने का काम कर रहे है तो तीन बाते कह रहे हैं एक तो हमको होस में रहना है aware होना है। जुसरा क्यार है कि हर्चन aware होना है। और तीसरा क्यार है कि कोई पर्तिकीरिया ने करना है। तो इतना को वित्षिछ और करने जाएंगे तो आपको 2A में पहुंचने पढ़ेगा। क्योंकि 2A में नहीं है और देख रहे हैं। तो कहिना कहीं अपने संस्कार के आधार पर आप परतिक्रिया करने लगेंगे, तो directly ध्यान ना भी जाए, लेकिन indirectly हम लोग जो step 1 का काम कर रहे हैं, वो अपने को दृष्टा के जगापर खड़े होकर, साक्षी के जगापर खड़े होकर, बाकि अपने सारे 2B में जो चल रहा उसको देखने का काम कर रहे है, तो एक जगापर तो shift हो गया है, लेकिन उसका glimpse मिलता है, उसके आधार पर 2B के काम चलता है, ज्यादा ध्यान 2B बग है, तो यह भी अच्छी स्थिति है, जीरे-जीरे अपने को shift होना 2A में, और वहां से 2B को देखना है, वही काम करी रहे ह साइज 1 को देखेंगे, तो बेसिक काम यह है कि हम 2A में ठड़े होकर 2B को देख रहे हैं, तो अपना सिलता को भी अपनी मननिता को भी फिर